यह मशकर दोस्तों मैं आपका दोस्त लिवस सिंगल आपके लिए लेकर आया हूं है जार led light कि जो बाउल में आपने देखा हो अप्लास्टिक कैप लगती है उसके अंदर जार एक लगती है उसको जार लाइट कहलाती है यह लाइट इस प्रकार से होती है यह हम लोगों की पल्प पैटों के नाम से लाइट मिलती है बजार में और बहुत ब्राइट है बहुत सुन्दर है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आती है मैं आपको इसके बारे में दिखाता हूं कि कैसे पैक होती है कै प्रेटी के अंदर इस सारी चीजें में आपको बताता हूं इसका यूज का यूज इसका कि जार led light कैसी होती है यह जार एदिलाइड है यह complete है इस तरीके की कैप आती है बजार में बाउल्स के लिए यह बाउल मिलता है इसी के लिए इसी के लिए लाइट बनाए हुई है इसका बड़ा इसका यूज कैसे है is इस ट्वाइब क्रिंग आती तरफणी स्कुर्ण ने वी चमनिक जाता अगक्रों बसक्हें यह आपका लॉक लग गया अब यालाइट कहीं नहीं जाएगी और यह लाइट सिम्पल लग गई आपका जा रही लाइक तहीं आ रहें बाउल तहीं आरें आप से असका लगते है से पिलग ये अपको यह आपको 10 इंच में मिल जाएगी तैन इंच की कफ भी ऐसी होती है सेम इसमें लग जाती है अब मैं आपको दिखाता हूं कि लाइट कौन कौन से कौन कौन से कलर कैसे कैसे लगते हैं जलने के बाद अभी आपको इसको लाइट ओन करके दिखाते हैं देखिए हम आपको दिखाता हूं कि लाइट कौन कौन से कलर्स में हम लोग के पास कि यह वाइट हो गई यह ब्लू होगी यह ब्लू लाइट है कि यह जो हम लोग ने कैप में जो फिटिंग लगाई थी यह वही लाइट है जिए वब वाइट य,' हम इसमें वाइटब आती है इसमें और प्रिंक भी आती है गरीन भी आता है मैं टीकलर भी आते हैं सारी लाइट के कलर साथे हैं और यह आपको अंब- सभी तरीडिके से मिल जाएगी अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसका प्रोडेक्शन और कैसे यह मेकिंग कैसे होती है मतलब हम लोग इसको कैसे इसको तैयार करते हैं जार एली लाइट को कि अ कि देखी है डीओ फी लाती है यह बाद है जो फैए सब बॉक्स में चली जाती है इस तरीके से यह लगा हुआ है यह लगा हुआ है यह डारेक्ट जुल जाता है इसको बस खाली प्लास्टिक की फिटिंग में डालना है चार एली लाइट की जो फिटिंग होती है उसमें डालना है तो लाइक तयार हो जाएगी है इस तरीके से यह प्रूचर की फिटिंग आती है और यह इसी तरीके से इसकी कैप आती है उपर की